जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India.
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
और आज बात उस बैंक की जो देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बनने वाला है। 30 अगस्त 2019 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने ऐलान किया था कि पंजाब नेशनल बैंक, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का मर्ज कर दिया जाएगा और एसबीआई जैसा एक नया बैंक बनेगा। और इस मर्जर के बाद नया बैंक देश का दूसरा सबसे बड़ा सरकारी बैंक बन जाएगा। मर्जर के बाद बनने वाले बैंक को नया नाम दिया जाएगा। जल्द ही इसका ऐलान भी हो सकता है। नए नाम के साथ बैंक का लोगो भी नया होगा। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक पीएनबी, यूबीआई, ओबीसी के मर्जर से बनने वाला नया bank state bank of India के बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक होगा। आपको बता दें कि देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक बनने के साथ ही इसका कुल व्यापार और आकार 18 लाख करोड़ रुपए का हो जाएगा। जानकारी के मुताबिक ये नया बैंक 1 अप्रैल 2020 से अस्तित्व में आ सकता है। यूबीआई अधिकारी के मुताबिक मर्जर की पूरी प्रक्रिया के लिए तीनों बैंकों की तरफ से 34 सदस्यीय कमेटी गठित की गई है। इस कमेटी ने अपनी अपनी रिपोर्ट बोर्ड को सौंप दी है। मर्जर अंतिम चरण में है। पीएनबी ने अर्नेस्ट और यंग को इसके लिए सलाहकार नियुक्त किया है, जो मर्जर पर नजर रखेंगे। इसमें तीनों बैंकों का एचआर, सॉफ्टवेयर, प्रोडक्ट, सर्विस शामिल है। मर्जर के बाद बनने वाले नए बैंक के पास संयुक्त रूप से 1 लाख से ज्यादा कर्मचारी होंगे। अब आपको बताते हैं कि अगर आपका अकाउंट इन तीनों बैंकों में से किसी बैंक में है तो इस पर क्या असर पड़ेगा। मर्जर के बाद आपके बैंक का नाम बदल जाएगा, पुराना अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी भी बदल सकती है, पुरानी चेकबुक भी आपको सरेंडर करनी पड़ सकती है। हालांकि इसके लिए नए बैंक का बोर्ड ही अंतिम निर्णय लेगा। नया डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड जारी किए जा सकते हैं। नया बैंक बनने के बाद कुछ ब्रांचेस को बंद किया जा सकता है और आपकी होम ब्रांच भी बदली जा सकती है। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।